अगस्त के इस महने में आप सभी के पत्रों, संदेशों और कार्ष ने मेरे कार्याले को तिरंगा मै कर दिया है मुझे ऐशा साहदी कोई पत्र मिला हो जिस पर तिरंगा ना हो या तिरंगे और आजादी से जुड़ी बात ना हो बच्चों ने, युवाज साथियों ने तो अमरित महोत्सव पर खुप सुन्दर सुन्दर चित्र और कलाकारी भी बना कर भीजी है आज हादी के समहने में हमारे पूरे देश में, हर शहर, हर गाउं में अमरित महोत्सव की अमरुत धारा बह रही है अमरित महोत्सव और स्वतंत्रदा दिवस के इस विशेश अवसर पर हमने देश की सामोहिक शक्ति के दर्शन किये है एक चेतना की अनुभूती हुई है इतना बड़ा देश, इतनी विविदित आएं लेकिन जब बात तिरंगा फरानी के आई तो हर कोई एक ही भावना में बहता दिखाई दिया तिरंगे के गवरों के प्रसम प्रहरी बनकर लोग खूद आ गया है हमने स्वच्छता अभ्यान और वेक्शिनेशन अभ्यान में भी देश की स्पिरीट को देखा था अमरित महोत्सों में हमें फिर देश भक्ती का वैसा ही जज़बा देखने को मिल रहा है हमारे सहिनिकों ने उची उची पहाड की छोटियों पर देश की सिमाओं पर और बीच समंदर में तिरंगा फैराया लोगों ने तिरंगा भिहान के लिए अलग-अलग इनोवेटिव आइडियाज भी निकाल देए जैसे गिवासाती कृष्णिल अनिल जी ने अनिल जी एक पजल आर्टिस्ट है और उन्होंने रिकॉर्ड समय में खुपसरत तिरंगा मोजेक आर्ट तयार की है करनाटका के कोलार में लोगों ने 630 फिट लंबा और 205 फिट चौड़ा तिरंगा पकड़कर अनूठा द्रश्य पस्तुत किया असम में सरकारी कर्मियों ने दिधाली पुखरी बार मेमोरियल में तिरंगा फैराने के लिए अपने हातों से 20 फिट का तिरंगा बनाया इसी तरह इंदोर में लोगों ने human chain के जरिये भारत का नक्षा बनाया चंडीगर में युवाओं ने विशाल धुमन तिरंगा बनाया इस दोनों ही प्रयास ग्रिनीज रिकॉर्ड में भी धर्च की गए है इस सब के बीच हिमाचल परदेश की गंगोड पंचायत से एक बड़ा प्रेणादाई उधार भी देखने को मिला यहां पंचायत में स्वतंतरता दिवस के कारकम में प्रवासी मजदूरं के बच्चों को मुख्य अतिधी की रुप में शामिल किया गया पाथियों अमरित महोत्सव के ये रंग केवल भारत में ही नहीं बलकि दुनिया के दूसरे देशों में भी देखने को मिले बोट्सवाना में वहां के रहने वाले स्थानिय सिंगर्स ने भारत की आजाजी के 75 साल मनाने के लिए देशभक्ति के 75 गीत गाए इसमें और भी खास बात ये है कि 75 गीत हिंदी, पंजाबी, गुजराती, बांगला, असम्या, तमील, तेलुगु, कनड़ा और संस्कृत जैसे भाषाओं में गाए गए इसी तरह नावीविया ने भारत नावीविया के सांस्कृतिक पारंपारिक समंदों पर विशेश नेम जारी किया है सात्यों मैं और एक खुशी की बात बताना चाहता हूँ अभी कुछ दिन पहले मुझे भारत सरकार के सूचना और प्रसारन मंतरा लेके कारकम में जाने का उसर मिला वहां उन्होंने स्वराज दूरदरसंज की सीरियल का स्क्रीनिंग रखा था मुझे उसके प्रीमियर में जाने का मोका मिला ये आजाज के आंदोलन में हिस्सा लेने वाले अनसुने नायक नाईकाओं के प्रयासों से देश की युवापीडी को परिचित कराने के बहतरीन पहल है दूरदर्शन पर हर रविवार रात नौ बज़े इसका प्रसारन होता है और मुझे बताया गया कि 75 सब्ता तक चलने वाला है मेरा आग्र है कि आप समय निकाल कर इसे खुद भी देखे और अपने घर के बच्चों को भी जुरूर दिखाए और स्कूल कॉलेज के लोग तो इसको रकोडिंग करके जब सोमवार को स्कूल कॉलेज खुलते हैं तो विशेश कारकम की रचना भी कर सकते हैं ताकि आज हदी के जंग के इन महानायकों के प्रती हमारे देश में एक नई जागरूता पैदा होगी आज हदी कामरत महोत्सव अगले साल यानि अगस्त 2023 तक चलेगा देश के लिए स्वतंत्रता सेनानियों के लिए जो लेखन आयोजन आदियम कर रहे थे हमें उन्हें और आगे बढ़ाना है मेरे प्यारे देश फासियों हमारे पुर्वजों का ग्यान हमारे पुर्वजों की दिर्ग द्रष्टी और हमारे पुर्वजों का एकात्म चिंतन आज भी कितना महत्वपुन है जब उसकी गहराई में जाते हैं तो हम अस्षिरे से भर जाते हैं हजारों साल पुराना हमारा रगवेद रगवेद में कहा गया है ओमान मापो मानुशी अम्रुक्तम ठात तोकाय तनेयाय शंयो हो युयम हिष्ठा भीशे जो मात्रु तमा विश्वश्य स्थातु हो जगतो जनित्री ही अर्थात हे जल आप मानवता के परम मित्र हैं आप जीवन दाईनी हैं आपसे ही अन्न उत्पन होता है और आपसे ही हमारी संतानों का हीत होता है आप हमें सुरक्षा प्रदान करने वाले हैं और सभी बुराईयों से दूर रखते हैं आप सबसे उत्तम आउशदी हैं और आप ही इस ब्रह्मान के पाननहार है सोचिए हमारी संस्कृती में हजारों वर्ष पहले जल और जल सवरक्षन का महत्व समझाया गया है जब ये ग्यान हम आज के संदर्म में देखते हैं तो रोमान्ची थो उड़ते हैं लेकि जब इसी ग्यान को देश अपने सामर्थ के रुप में स्वकारता है तो उनकी ताकत अनेक गुना बढ़ जाती है आपको याद होगा मन की बात में ही चार महिने पहले मैंने अमरित सरोवर की बात की थी उसके बाद अलग-अलग जिलों में स्थानिय प्रशासन जूटा स्वयम से भी संस्थाय जूटी और स्थानिय लोग जूटे देखते ही देखते अमरित सरोवर का अंदर्मान एक जन आंदोलन बन गया है जब देश के लिए कुछ करने की भावना हो अपने कर्तवियों का एहसास हो आने वाली पीडियों की चिंता हो तो सामर्थ भी जुड़ता है और संकल्प नेक बन जाता है मुझे तिलंगना के बारंगल के एक शांदार प्रयास की जानकारी मिली है यहां एक नई ग्राम पंचैत का घठन हुआ है जिसका नाम है मंगत्या वाल्य थांड़ा यह गाऊं फॉरेश एरिया के करीब है यहां के गाऊं के पास ही एक ऐसा स्थान था जहां मामसून के खटा हो जाता था गाउंवालों की पहल पर अबिस्थान को अम्रित सरोवर अभियान के तहट विक्सित किया जा रहा है इस बार मांसुन के दोरान हुई बारिज में ये सरोवर पानी से लबालब भर गया है मैं मद्रप्रदेश के मनला में मोचा ग्राम पिंचेग में बने अम्रित सरोवर के बारे मैं भी आपको बताना चाहता हूँ ये अम्रित सरोवर काना राष्ट्रिय उद्ध्यान के पास बना है और इस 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 इलाके की सुन्दरता को और बढ़ा दिया है उत्तर प्रदेश के ललितपूर में नव दिर्मित, सहीद भगत्सी अमृत सरोवर भी लोगों को काफी आकरशित कर रहा है यहां की निवारी ग्राम पंचायत में बनाई ये सरोवर चार एकड में फैला हुआ है सरोवर के किनाले हुआ अवर्ख्षा रुपण इसकी सोभा को बढ़ा रहा है सरोवर के पास लगे 35 फिट उचे तिरंगे को देखने के लिए भी दूर दूर से लोग आ रहे हैं अमृत सरोवर का ये अभियान करनाटका में भी जोरों पर चल रहा है यहां के बागल कोट जी लेके बिलके रूर गाउं में लोगों ने बहुत सुन्दर अमृत सरोवर बनाया है दरसल इस खेतर में पहाड से निकले पानी की वज़े से लोगों को बहुत मुश्किल होती थी किसानों और उनके फसलों को भी नुक्षान पहुंकता था अमृत सरोवर बनाने के लिए गाउं के लोग सारा पानी चैनलाइज करके एक तरफ ले आए इससे इलाके में बाड़ की समस्या भी दूर हो गई अमृत सरोवर अभ्यान हमारी आज की अनेक समस्याओं का समाधान तो करता ही है हमारी आने वाली पीडियों के लिए भी उतना ही आवश्यक है इस अभ्यान के तहट कई जगों पर पुराने जलाशनों का भी कायकल्प किया जा रहा है अमृत सरोवर का उप्योग पशुओं की प्लास बुजाने के साथ ही खेती किसानी के लिए भी हो रहा है इन तालाबों की वज़े से आसपात के ख्षेत्रों का ग्राउंड वाटर टेबल बढ़ा है वहीं इनके चारों और हर्याली भी बढ़ रही है इतना ही नहीं कई जगे लोग अमृत सरोवर में मचली पालन की तैयारिया में भी जूटे है मेरा आप सभी से और खास कर मेरे युवा साथ्यों से आग रहा है कि आप अमृत सरोवर अभ्यान में बढ़ चटकर के हिस्सा ले और जल संचय और जल संवरक्षन के इन प्रयास्व को पूरी से पूरी ताकत दे उसको आगे बढ़ा है मेरे प्यारे देशवासियों असम के बौंगाई गाउं में एक दिल चस्प परियोजना चलाई जा रही है प्रोजेक्ट संपोर्णा इस प्रोजेक्ट का मकसद है फूर पोशन के खिलाब लड़ाई और इस लड़ाई का तरीका भी बहुत यूनिक है इसके तहट किसी आंगलवाडी केंदर के एक स्वस्त बच्चे की मा एक कुपोशित बच्चे की मा से हर सप्ता मिलती है और पोशन से समंदित सारी जानकारियों पर चर्चा करती है यानि एक मा दूसरी मा की मित्रबन उसकी मदद करती है उसे सीख देती है इस प्रोजेक की मदद से इस खेत्र में एक साल में 90 प्रतिसत से ज़्यादा बच्चों में कुपोशन दूर हुआ है अब कलपना कर सकते हैं क्या कुपोशन दूर करने में गीत संगीत और भजन का भी इस्तिमाल हो सकता है मद्द प्रदेश के दतिया जिले में मेरा बच्चा अभियान इस मेरा बच्चा अभियान में इसका सभलता पुर्वा प्रयोग किया गया इसके तहट जिले में भजन किर्टन आयोजित हुए जिसमें पोशन गुरु कहनाने वाले सिक्षकों को बुलाया गया एक मठका कारकम भी हुआ इसमें महलाए आंगनवाडी केंदर के लिए मुठी भर अनाद लेकर आती हैं और इसी अनाद से सनीवार को बालभोच का आयोजन होता है इससे आंगनवाडी केंदरों में बच्चों की उपस्तिती बढ़ने के साथ ही कूपोशन भी कम हुआ है कूपोशन के प्रती जागरुकता बढ़ाने के लिए एक यूनिक अभ्यान जार्खन में भी चल रहा है जार्खन के गिरिडिम में साब सीडी का एक गेम तयार किया गया है खेल खेल में बच्चे अच्छी और खराब आतकों के बारे में सिखते हैं साथियों कूपोशन से जुड़े इतने सारे अभीनव प्रयोगों के बारे में मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हम सबको भी आने वाले महने में इस अभ्यान से जुड़ना है सितंबर का महिना त्योहारों के साथ साथ पोशन से जुड़े बड़े अभ्यान को भी समर्पित है हम हर साल एक से तीज सितंबर के बीच पोशन महा मनाते हैं कूपोशन के खिलाप पूरे देश में अनेक क्रियेटिव और डायवर्स एफर्स किये जा रहे हैं टेकनलोजी का बहतर इस्तिमाल और जन्भागीदारी भी पोशन अभ्यान का महत्वपुन हिस्सा बना है देश में लाखों आंगनवाडी कारकरताओं को मोबाइल डिवाइज देने से रेकर आंगनवाडी सेवाओं की पहुँच को मोनिटर करने के लिए पोशन ट्रेकर भी लाँच किया गया है सभी एस्पिरेशनल डिस्टिक्स और नौर्स इसके राज्यों में चवदा से अठारा साल की बेटियों को भी पोशन अभ्यान के दायरे में लाया गया है कूपोशन की समस्या का निराकरन इन कदबों तक ही सिमित नहीं है इस लड़ाई में दूसरी कई और पहल की भी अहम भूमी का है उधार के तोर पर जल जीवन मिशन को ही ले तो भारत को कूपोशन मुक्त कराने में इस मिशन का भी बहुत बड़ा असर होने वाला है कूपोशन की चुनोतियों से निपटने में सामाजीक जागुरुकता से जुड़े प्रयास महत्पपन भूमी का निभाते हैं मैं आप सभी से आगर करूँगा कि आप आने वाले पोशन महा में कूपोशन या मालनुट्रेशन को दूर करने के प्रयासों में हिस्सा जुरूर ले मेरे प्यारे देश्वास्यों चेनने से स्री देवी वर्दराजन जी ने मुझे एक रिमाइंडर बेजा है उन्होंने माय गौव पर अपनी बात कुछ इस प्रकार से लिखी है नए साल के आने में तब पांच महने से भी कम समय बचा है और हम सब जानते हैं कि आने वाला नया साल इंटरनेशनल येर ओफ मिलेट्स के तौर पर मनाये जाएगा उन्होंने मुझे देश का एक मिलेट्स मैप भी बेजा है साथ ही पूछा है कि क्या आप मन की बात में आने वाले एपिसोड में इस पर चल्चा कर सकते हैं मुझे अपने देश वास्यों में इस तरह के जज़बे को देखकर बहुती आनन की अनुभूती होती है आपके याद होगा कि उनाइटेड नेशन्त ने एक प्रस्ताव पारित कर वर्स 2023 2023 को इंटरनेशनल येर ओफ मिलेट्स गोशित किया है आपको ये जानकर भी बहुत खोशी होगी कि भारत के इस प्रस्ताव को सत्तर से जादा देशों का समर्थन मिला था आज दुनिया भर में इसी मोटे अनाज का मिलेट्स का क्रेज बढ़ता जा रहा है साथियों जब मैं मोटे अनाज की बात करता हूँ तो मेरे एक प्रयास को भी मैं आज आपको शैर करना चाहता हूँ पिछले कुछ समय से भारत में कोई भी जब विदेशी महमान आते हैं राष्टा अध्यक्ष भारत आते हैं तो मेरी कोशिश रहती है कि भोजन में भारत के मिलेट्स यहने मोटे अनाज से बनी हुई डिसेज बनवाओं और अनुभव यह आया है इन महनुभाओं को यह डिसेज बहुत पसंद आती है और हमारे मोटे अनाज के समद में मिलेट्स के समद में काफी कुछ जानकारिया एकतर करने का वो प्रयाद भी करते हैं मिलेट्स मोटे अनाच प्राचिन काल्चरी हमारे एग्रिकल्चर और सिविलाइसर्स का हिस्सा रहे हैं हमारे वेदों में मिलेट्स का उलेख मिलता है और इसी कर पुराण नुरु और तोलकप पियम में भी इसके बारे में बताया गया है आप देश के किसी भी हिस्से में जाएं आपको वहां लोगों के खानपान में अलग-अलग तरह के मिलेट्स जरूर देखने को मिलेंगे हमारी संस्कृति की तरह मिलेट्स में भी बहुत विवित्ताइं पाई जाती हैं जवार, बाजरा, रागी, सावा, कंगनी, चीना, कोदो, कुट्की, कुट्टू ये सब मिलेट्स ही तो है भारत विश्व में मिलेट्स का सबसे बड़ा उत्पादक देश हैं इसलिए इस पहल को सफल बनाने की बड़ी जिम्मेदारी भी हम भारत वास्यों के कंदे पर ही हैं हम सब को मिलकर इसे जन अंदोलन बनाना है और देश के लोगों में मिलेट्स के प्रती जागुर्टा भी बढ़ानी है और साथियों आप तो भली बात ही जानते हैं तयार हो जाती हैं और इसमें ज़्यादा पानी की आवश्रक्ता भी नहीं होती है हमारे छोटे किसानों के लिए तो मिलेट्स विशे इस रुप से लापकरी है मिलेट्स के भूसे को बहतरिम चारा भी मरा जाता है आजकल युवापीडी, हेल्दी लिविंग और इटिंग को लेकर बहुत फोकस है इस हिसाब से भी देखें तो मिलेट्स में भरपुर्प्रोटेन, हाइबर और मिल्रंस मोजुद होते हैं कोई लोग तो इसे सूपर फुड भी बोलते हैं मिलेट्स से एक नहीं अनेक लाब है ओबेसिटी को कम करने के साथ ही दायवेटीज, हाइपर टेंशन और हार्ट लिडर डिसिस की खत्रे को भी कम करते हैं इसके साथ ही ये पेट और लिवर की बिमारियों से बचाओं में भी मत्तगार है थोड़े दिर पहले ही हमने कूपोशन के बारे में बात की हैं कूपोशन से लडने में भी मिलेट्स काफी लाब दायग हैं क्योंकि ये प्रोटीन के साथ साथ एनरजी से भी भरे होते हैं देश में आज मिलेट्स को बढ़ावा देने के लिए काफी कुछ किया जा रहा है। इससे जुड़ी रिसर्च और इन्नोविशन पर फोकस करने के साथ ही एपियोस को प्रोसाइद किया जा रहा है ताकि उत्पादन बढ़ाये जा सके। मेरा अपने किसान, भाई, बहनों से यही आग रहे हैं कि मिलेट्स यानि मोटे अनाज को अधीच से अधीक अपनाएं और इसका फायदा उठाएं। मुझे देखकर काफी अच्छा लगता है कि आज कई ऐसे स्टार्टस उभर रहे हैं जो मिलेट्स पर काम कर रहे हैं। इन में से कुछ मिलेट कुकीज बना रहे हैं, तो कुछ मिलेट, पैनकेक्स और डोसा भी बना रहे हैं। वही कुछ ऐसे हैं जो मिलेट एनर्जी बार्स और मिलेट ब्रेक्टफास्ट तयार कर रहे हैं में इस खेतर में काम करने वाले सभी लोगों को बहुत-बहुत सुबकामनाई देता हूँ तयोहारों के इस मौसम में हम लोग अधिक तर पक्वानों में भी मिलेट्स का उप्योग करते हैं आप अपने घरों में बने ऐसे पक्वानों की तस्वेरे सोशल मीडिया पर जरूर शेयर करें ताकि लोगों के बीच मिलेट्स को लेकर जागरुकता बढ़ाने में मदद मिले मेरे पैरे देशवाजियों अभी कुछ दिन पहले मैंने अरुनाचल प्रदेश के सियांग जिले में जोर सिंग गाउं की एक खबर देखी ये खबर एक ऐसे बड़लाव के बारे में थी जिसका इंतजार इस गाउं के लोगों को कई वर्षों से था दरसल जोर सिंग गाउं में इसी महने स्वतंतरता दिवस के दीन से 4G इंटरनेट की सेवाई शुरू हो गई है जैसे पहले कभी गाउं में बिजली पहुँचने पर लोग खुश होते थे अब नए भारत में बैसी ही खुशी फोर्जी पहुँचने पर होती है अरुनाचल और नौर्सिष के दूर सुदूर इलाकों में 4G के तोर पर एक नया सुर्यवदय हुआ है इंटरनेट कनेक्टिविटी एक नया सभेरा लेकर आई है जो सुविधाय कभी सिर्फ बड़े शहरों में होती थी वो डिजिटल इंडिया ने गाउं गाउं में पहुचा दी है इस वज़े से देश में नए डिजिटल एंटर्परिनर पैदा हो रहे है राजस्तान के अजमेर जिले के सेठा सी रावज जी दरजी ओनलाइन इस्टोर चलाते हैं आप सोचेंगे ये क्या काम हुआ दरजी ओनलाइन दरसल सेठा सी रावज कोविड के पहले टेलरिंग का काम करते थी कोबिड आया तो रावज जी ने इस चुनोजती को मुश्किल नहीं बल्कि आउसर के रूप में लिया। उन्होंने कॉमन सर्विस सेंटर यानी CSC e-store जोइन किया और ओनलाइन कामकार शुरू किया। उन्होंने देखा कि ग्राहक बड़ी संख्या में मास्का ओर दे रहे हैं। उन्होंने कुछ महिलाओं को काम पर रखा और मास्क बनवाने लगे। इसके बाद उन्होंने दरजी ओनलाइन नाम से अपना ओनलाइन स्टोर शुरू कर दिया। जिसमें और भी कही तरह से वो बना कर बेचने लगे। आज डिजिटल इंडिया की ताकत से सेठा सींजी का काम इतना बढ़ चुका है कि अब उन्हें पूरे देश से ओर्डर मिलते हैं। सैंक्डो महिलाओं को उन्होंने अपने यहां रोजगार दे रखा है। डिजिटल इंडिया ने यूपी के उ ज़्यादा ब्राडबेन कनेक्शन सापित किया है। ओम प्रकास जी ने अपने कॉमन सर्विस सेंटर के आसपास निशुल का वाइफाई जोन का भी निर्मार किया है। जिससे जरुवत मन लोगों की बहुत मदद हो रही है। ओम प्रकास जी का काम अब इतना बढ़ गया ह है कि उन्होंने बिश से जादा लोगों को नोकरी पर रख लिया है। ये लोग गाउं के स्कूल, अस्पतार, तैसील आफिस और अंगनवाडी के अंदरों तक ब्राडबेन कनेक्शन पहुचा रहे हैं और इसे रोजगार भी प्राप्त कर रहे हैं। कॉमन सर्विस सेंटर की तरह ही गवर्मेंट इमार्केट प्लेश यानि जेम पॉर्टर पर भी ऐसी कितनी सक्से स्टोरी देखने को मिल रही है। साथ्यों, मुझे गाउं से ऐसे कितने ही संदेश मिलते हैं जो इंटरनेट की वज़़न से आये बढ़लाओं को मुझसे करते हैं। जीवन डिजिटल इंडिया भ्यान से नई शक्ति पा रहे हैं। आप मुझे गाउं के डिजिटल एंटर्परिनर के बारे में जादा से जादा लिख करके भेजें और उनकी सक्से स्टोरीज को सोशल मेडिया पर भी जरूर साज़ा करें। मेरे पैरे देशवासियों कुछ समय पहले मुझे हिमाचल प्रदेश से मन की बात के एक्षरता रमेश जी का पत्र मिला। रमेश जी ने अपने पत्र में पहाडों की कई खुब्यों का जिक्र गिया है। उन्होंने लिखा कि पहाडों पर बस्तियां भले ही दूर दूर बस्ति हो लेकिन लोगों के दिल एक दूसरे के बहुत नदिक होते हैं। वाकई पहाडों पर रहने वाले लोगों के जीवन से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। पहाडों पर ये एक महनत बरा और मुश्किल काम होता है। लेकिन यहाँ गाउं की महलाए एकटा होकर एक साथ मिलकर एक दूसरे के खेतों से मतर तोड़ती हैं। इस काम के साथ साथ महलाए स्थानिय गीत छपरा माजी छपरा ये भी गाती है। यानि यहाँ आपसी सहयोग भी लोग परंपरा का एक हिस्सा है। स्पीती में स्थानिय संसाधरों के सदूपियों का भी बहतरिन उधारन मिलता है। स्पीती में किसान जो गाए पालते हैं उनके गोबर को सुखा कर बोरियों में भर लेते हैं। जब सर्दियां आती हैं तो इन बोरियों को गाय के रहने की जगर में जिसे यहाँ खुड कहते हैं उसमें बिशा दिया जाता है। बर्पबारी के बीच ये बोरियां गायों को ठंड से सुरक्षा देती हैं। सर्दियां जाने के बाद यही गोबर खेतों में खाद के रुप में इस्तिमाल किया जाता है। सरानिय प्रयास हमारे एक और पहड़ी राज उत्राखन में भी देखने को मिल रहे हैं। उत्राखन में कई प्रकार के अवश्रदी और वनस्पतियां पाई जाती हैं। जो हमारे सहत के लिए बहुत फायदेमंद होती हैं। उन्ही में से एक फल है बेडू। इसे हिमालयन फिक के नाम से भी जाना जाता है। इस फल में खनीज और विटामीन भरपूर मात्रा में पाये जाते हैं। लोग फल के रुप में तो इसका सेवन करते ही हैं। साथ ही कई बिमारियों के इलाज में भी इसका उप्योग होता है। इस फल की इनी खुबियों को देखते हुए अब बेडू के जूस, इससे बने जैम, चटनी, अचार और इन्हें सुखा कर तयार किये गए ड्राइफूट को बाजार में उतारा गया है। पिथोरा अगट प्रसासन की पहल और स्थानिय लोगों के सहयोग से बेडू को बाजार तक अलग-अलग रूपों में पहुचाने में सफरता मिली है। बेडू को पहाडी अंजीर के नाम से ब्रांडिंग करके ऑनलाइन मार्केट में भी उतारा गया है। इससे किसानों को आयका नया स्रोत तो मिलाई है। साथ ही बेडू के अउसदिये गुणों का फायदा दूर-दूर तक पहुचने लगा है। मेरे प्यारे देश्वाश्यों मन की बात में आज सुरुवात में हमने आज हादिके अमृत महोचव के बारे में बात की है। स्वतंतरता दिवस के एक महान परव के साथ साथ आने वाले दिनों में और भी कई परव आने वाले हैं। अभी कुछ दिन बाद ही भगवान गनेश्ट की आरादना का परव गनेश्चतूर्थी हैं। का मतलब ही होता है नया खाना यानि ये भी दूसरे कई परव की तरह ही हमारी क्रशी प्रंपरा से जुड़ा त्योहार है। इसी बीच जाइन समाज का समशरी परव भी होगा। हमारी सभी परव हमारी सांस्कृतिक सम्रुदी और जिवनतता के परियाय हैं। मैं आप सभी को इन त्योहारों और विशेस अवसरों के लिए शुब कामनाई देता हूँ। इन परवों के साथ साथ कल 29 अगस को मेजर ध्यानचन जी की जन्म जैनती पर राष्ट्य खेल दिवस भी मनाये जाएगा। हमारे युवा खिलाडी वैश्विक मंचों पर हमारे तिरंगे की शान बढ़ाते रहें। यही हमारी ध्यानचन जी के परती स्रद्धानजली होगी। देश के लिए हम सभी मिलकर ऐसे ही काम करते रहें। देश का मान बढ़ाते रहें। इसी कामना के साथ मैं अपनी बात सवाब्त करता हूँ। अगले हमा एक बार फिर आप से मन की बात होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।